नमस्कार, मैं हूं lla Pandey और आप देख रहे हैं Planet Bhojpuri और आप सभी को होली की ढेरों शुभकामनाएं। दोस्तों कहते हैं ना, रंग है तो खुशियां हैं, रंग है तो दुनिया है। तो बस इस होली के रंगों में आप भी खुश हो जाइए, खुशियां मनाइए। बहुत सारी होली की रंग बिरंगी शुभकामनाएं। मैं इस बार होली में अपने फैमिली के साथ मनाना चाहती हूँ, जहाँ पे घर वाले मेरा बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं और हम लोग सारे लोग लोकल मिलकर इतनी मस्ती करते हैं होली के दिन, हम लोग भूल जाते हैं कि कौन क्या है, बस सबको रंगना है। बचपन की होली का तो महीनों से इंतज़ार रहता था कि होली आ रही है, गुजिया बनना है, रंग लगाना है, किसको किसको टारगेट करना है, वो सारी चीज़ें, नए कपड़े सब याद होता था। अभी इतना ज़्यादा काम के चक्कर में इधर उधर भाग दौड़ में वो मैं मिस कर जाती हूँ, लेकिन हाँ, होली का एक दिन कोई सेक्रीफाइस नहीं, उस दिन तो अपनी फैमिली के साथ मुझे रहना है और होली की वही मस्ती करनी है। अभी आने वाली मेरी फिल्म है, बहुत जल्दी आ रही है, जंग सियासत के, और इसके अलावा मेरी आ रही है फिल्म जान तू बेवफा बाड़ू, और ये दोनों फिल्में हैं। फिर एक है गज़ब का प्यार। ये तीनों फिल्में मेरी बस आने वाले महीनों में बहुत जल्दी ही पर्दे पर आएगी। और इसके अलावा भी मैंने किया था, आप लोगों ने देखा भी होगा, होगी प्यार के जीत, जिसमें मैंने थोड़ा सा कॉमेडी का मैंने किया था। फर्स्ट टाइम मैंने कॉमेडी किया था, मुझे बहुत अच्छा लगा काम करके। खेसारी जी भी थे उसमें, स्वीटी छाबड़ा जी भी थी, मज़ा आया कॉमेडी करने में मुझे। फिल्म इंडस्ट्री मुझे बहुत अच्छी लगी। आ, कहा जाए तो मेरी जान बसती है इसमें। <laughs> आ, फिल्मी दुनिया भी, यहाँ के लोग भी अच्छे हैं। जहाँ पे हाँ ये होता है क्या है कि मैंने जब से फिल्म इंडस्ट्री में पैर रखा है, आ, मुझे पॉजिटिव लोग ही मिले हैं, ज़्यादातर मेरे साथ पॉजिटिव ही हुआ है। तो इसलिए मेरा इस इंडस्ट्री से मेरा बहुत गहरा नाता है और मुझे लगता है कि बहुत अच्छा है। अगर हम अच्छे हैं तो पूरी इंडस्ट्री अच्छी है, हम साफ़ सुथरे हैं तो सब लोग सही है। बहुत अच्छा रहा मेरा अब तक का सफ़र। मैंने स्टार्ट तो मैंने किया है इस इंडस्ट्री में, मैंने पैर रखा है फिल्मी लाइन में तो हिंदी से मैंने किया, मैंने हिंदी भी किया, मैंने रीजनल मूवीज़ में भी, मैंने साउथ की भी मूवीज़ की, मैंने भोजपुरी भी किया। लेकिन हाँ, भोजपुरी में जो प्यार अपनापन मिला वो शायद और कहीं नहीं मिला, तो शायद इसीलिए मैं इतना सब करने के बाद मैं भोजपुरी में में मैं आ गई हूँ। और बस आप सबका आशीर्वाद भी चाहूँगी कि बस मैं भोजपुरी में बनी रहूँ। मैं एक भोजपुरी में एक मुकाम चाह पाना चाहती हूँ। बनारस में प्रसार भारती से मैं जुड़ी हुई हूँ, यानी कि मैं आकाशवाणी में भी वहाँ कार्य करती हूँ, दूरदर्शन का भी मैं कर, काम करती हूँ। और इसलिए मैंने बनारस ज़्यादा जाना मेरा होता है क्योंकि वहाँ पे ऑल इंडिया रेडियो में मैं कैजुअल तौर पे मैं वहाँ पे कंपेयर हूँ। तो बस वो और फिर फिल्म लाइन दोनों मिला के मैं बैलेंस करके चलती हूँ। जंग सियासत की, इसमें मैं हूँ, मेरे अपोजिट हैं फिल्म के प्रोड्यूसर ही मेरे अपोजिट हैं श्री प्रकाश जायसवाल उर्फ हीरो भाई। फिल्म बहुत अच्छी बनी हुई है। एक दो पारिवारिक के बीच में कैसे लोग तीसरा फ़ायदा उठाता है आपसी रंजिश में, और इसमें बहुत अच्छी चीज़ दिखाई है कि दो परिवार यानी एक हिंदू परिवार और एक मुस्लिम परिवार, इन दोनों के बीच की दोस्ती, प्यार और इन दोनों के बीच में जो मनमुटाव होते हैं, इसको बहुत ही खूबसूरती से दर्शाया गया है। और हमारे जो हीरो भाई निर्माता हैं, इन्होंने भी फिल्म में कोई कसर नहीं रख छोड़ी है कि फिल्म में कहीं भी कोई चीज़ में कॉम्प्रोमाइज़ हो। फिल्म की मैक्सिमम शूटिंग आजमगढ़ की रियल लोकेशन में हुई है। वो लोकेशन इतना अच्छा लोकेशन है कि मुझे लगता है कि हमारे दर्शकों को वो लोकेशन बहुत पसंद आएगा। कुछ गाने मुंबई पनवेल में किया गया है, बहुत खूबसूरत लोकेशन वहाँ की भी है। मेरे पर भी फिल्म में तीन गाने हैं, जिसमें एक होली का गाना है, होली मस्ती वाला गाना है। इसके अलावा फिल्म बहुत पारिवारिक है, फिल्म में कहीं कोई अश्लीलता नहीं है। ग्लोरी मोहंता जी भी साथ में है, आइटम किया है। प्रतिभा पांडे जी ने बहुत बढ़िया एक मुजरा पेश किया है। साथ में संजय पांडे जी भी है, बालेश्वर जी भी हैं, इनुश्री भी साथ में है। फिल्म की कहानी ही इतनी अच्छी है, जब मुझे कहानी सुनाई गई, मुझे मेरा करेक्टर बताया गया, मैं बहुत एक्साइटेड हो गई कि नहीं बस मुझे ये करना है। और वाकई फिल्म बनने के बाद मैंने उसकी कुछ एडिटिंग अभी हो रही थी, मैंने देखा बहुत अच्छी फिल्म बनी हुई है। मैं चाहूँगी कि दर्शकों का प्यार इस फिल्म को भरपूर मिले।
Planet Bhojpuri.